तो आइए दोस्तों, फिर से एक नए और नॉलेजफुल एपिसोड में आज हम सीखेंगे छोटे जानवर जैसे भेड़, बकरी, कुत्ता या फिर इसके समकक्ष जो भी जानवर हम घर में पालते हैं उनके गले में बांधने के लिए इस टाइप का सुंदर और डिजाइनर बेल्ट, उसको आप पट्टा भी कह सकते हो, कैसे बनाना है। हालांकि इसके पहले भी एक एपिसोड इस टाइप का बना हुआ है और आपने वो 100% देखा होगा, और नहीं भी देखा है तो कोई बात नहीं, ऊपर देखिए राइट कॉर्नर में वीडियो दे दिया है, वहाँ जाके आप देख सकते हो, या फिर नीचे डिस्क्रिप्शन के अंदर ही मैंने वीडियो की लिंक दे के रखी है, वहाँ भी जाके आप देख सकते हो, सीख सकते हो। और हाँ, यदि आप मुझे पहली बार सुन रहे हो तो नमस्कार, मेरा नाम है सुभाष और आप देख रहे हो look my knots YouTube channel, जिसको आप फ्री में लाइक, शेयर और सब्सक्राइब भी कर सकते हो। तो चलिए शुरू करते हैं दोस्तों। एपिसोड में और आगे बढ़े उससे पहले जान लीजिए बेल्ट बनाने के लिए हमें कौन-कौन से सामान की आवश्यकता पड़ेगी। तो देख सकते हैं हमेशा की तरह आज भी मैं रेशम की रस्सी का इस्तेमाल करूंगा। तो टोटल 6 पीस मैंने यहाँ लिए हुए, हर एक पीस की मोटाई है एक एम एम और लंबाई है 7 फीट। अब 6 में से 3 पीस लिए नीले कलर के, 3 पीस लिए सफ़ेद कलर के। कलर का कोई इशू नहीं, आपको जो कलर पसंद है या फिर जो भी कसा, जो भी कलर आपको मार्केट में अवेलेबल हो जाए वो आप ले सकते हो। रेशम की रस्सी नहीं भी मिले तब भी दूसरी रस्सी मिले उससे भी आप उसको बना सकते हो। बाकी मेरे पास ये अवेलेबल है इसलिए मैं इससे बना रहा हूँ। तो चलिए दोस्तों, आज की जो बुनाई है आपको अच्छे से समझ में आ जाए, एपिसोड आपको अच्छे से समझ में आ जाए, इसलिए हम उसको 3 स्टेप में सीखेंगे। तो देखते हैं स्टेप नंबर 1। तो सबसे पहले सीखते हैं इस टाइप का लूप कैसे बनाना है। उसके लिए लेते हैं रस्सियाँ। दोस्तों ये रस्सी हमने ले ली। सभी रस्सियों को एक साथ पकड़कर डबल कर लेना है। देखिए डबल करने के बाद मैंने यहाँ मार्किंग भी करके रखी है। डबल करने के बाद हमें यहाँ बीचों बीच बनाना है लूप। तो उसके लिए क्या करेंगे, कुछ इस तरह से नॉर्मल धागे से बांध के रख देंगे। ये बांधने के बाद यहाँ से शुरू करनी है बुनाई। अब बुनाई करने के लिए आपको इस हिस्से को कहीं अटकाना पड़ेगा, तो पहले मैं इसको कहीं अटका देता हूँ। देख सकते हैं हमने रस्सी को बहुत ही बढ़िया तरीके से एक जगह अटका दिया है। अब शुरू होती है असली बुनाई। दोस्तों बुनाई का तरीका बहुत आसान है, बस ध्यान देकर देखिए, सुनिए, वीडियो को स्किप न करें। तो शुरू करते हैं सफ़ेद से। वैसे कैसे भी शुरू करें कोई फर्क नहीं पड़ता, तो सफ़ेद से शुरू करते हैं। करना क्या है, इसकी जो बाहर रस्सी है इसको एक बार घुमाना है पीछे से। घूमने के बाद नीली एक के नीचे से, दूसरे नीले के ऊपर से और तीसरे नीले के नीचे से, इस तरह से देखिए एक के नीचे, इसके ऊपर और इसके नीचे से लेना है। और वापस कहाँ पकड़ना है, सफ़ेद के साथ पकड़ लिया, वो ऊपर हल्का टाइट कर लीजिए, ये हो गया। अब नीले रस्सी की बारी इसके पीछे से लेना है, एक सफ़ेद के नीचे, एक के ऊपर, फिर तीसरे के नीचे, इस तरह से, और साथ में नीले के साथ पकड़ लेना है। तो इसी सीक्वेंस को आगे बढ़ाना है। फिर सफ़ेद को लिया, पीछे से घुमाया, एक नीले के नीचे से, एक के ऊपर से, एक के नीचे से, फिर सफ़ेद के साथ, इस तरह से साथ साथ टाइट करते चलना है। फिर नीले रस्सी को लेना है, पीछे से घुमाया, सफ़ेद के नीचे, एक के ऊपर और एक के फिर नीचे, इस तरह से, और नीले के साथ दोबारा पकड़कर सेट कर दिया।
सफ़ेद पीछे से घुमाना है, एक नीले के नीचे से, एक नीले के ऊपर से और एक नीले के नीचे से, इस तरह से, और फिर सफ़ेद के साथ पकड़ लेना है। देखिए दोस्तों, बहुत ही सुंदर तरीके की डिज़ाइन बनते हुए जा रही है। और एक बार देख लीजिए, अब लेते हैं नीली, सफ़ेद के नीचे, एक के ऊपर, एक के नीचे, फिर इसी तरह से इसको टाइट कर देना है। बहुत आसान तरीका है दोस्तों, इसी तरीके को आपको कंटिन्यू करना है। एक छोटा सा लूप बना लेना है। फिर भी एक बार देख लीजिए, सफ़ेद को लिया, एक नीले के नीचे, एक के ऊपर और एक के नीचे, इस तरह से, और वापस अपने जगह पे पकड़ लेना है। देखिए ये हो गया। तो इसी तरह से हम पूरा यहाँ तक बुनाई कर लेते हैं, एक लूप के साइज का आकार बना लेते हैं, फिर आगे देखते हैं क्या करना है। तो देख सकते हैं लूप की बुनाई पूरी हो चुकी है। एक बार लूप को इस तरह से पकड़कर चेक कर लेते हैं, बहुत ही बढ़िया। इतना ही बड़ा लूप बनाना है, इससे बड़ा लूप हमें नहीं चाहिए। तो ये था स्टेप नंबर वन। अब देखते हैं स्टेप नंबर टू। तो स्टेप टू की बुनाई शुरू हो चुकी है और यही बुनाई दोस्तों असली बुनाई है, इसलिए आपको ध्यान देकर देखना है, सुनना है, वीडियो को स्किप नहीं करना है। बुनाई शुरू करने से पहले इस सिस्टम को किस तरह से लगाया थोड़ा ध्यान देकर देखिए और सुनिए। सबसे पहले लूप को बनाया, लूप को कहीं अच्छी जगह पे टांग कर रख दिया, जिससे क्या होगा, बुनाई करने में आसानी हो जाएगी। और उससे भी आगे हमें जो कलर कॉम्बिनेशन है कुछ इस तरह से रखना है, चाहे आप सफ़ेद और नीला रखिए या फिर नीला सफ़ेद उल्टा कीजिए, कोई बात नहीं, पर इस तरह से रखना है। और नॉर्मल हाथों से पकड़ कर रखना थोड़ा मुश्किल पड़ रहा था, इसलिए मैंने क्या किया, एक जुगाड़ किया, पीछे से एक पेंसिल, आगे से एक पेंसिल और रबर बैंड की मदद से बीच में फिक्स कर दिया। अब हमें बार बार इसको हाथ अगर छोड़ भी दिया जाए तब भी कलर कॉम्बिनेशन अपना कहीं भी नहीं जाने वाला। आपके समझ में आ गया होगा। तो चलिए शुरू करते हैं असली बुनाई। ध्यान देकर देखिए करना क्या है। देखिए शुरुआत करते हैं बाएं से, और जो सबसे बाहर की रस्सी है सफ़ेद, यहाँ से शुरू कर दे। इधर से भी कर सकते हो, पर एक तरफ से कहीं ना कहीं तो शुरू करना ही पड़ेगा। तो करना क्या है, बाहर की रस्सी पकड़ी, एक बार ध्यान देकर देखिए, बाहर की रस्सी पकड़नी है। इसके बाद जो तीन रस्सी है ये इनके ऊपर से लेना है। ऊपर से लेने के बाद इसके बाद एक दो तीन, इन तीन रस्सियों को अलग कर दे, इनको इनके नीचे से लेना है ऐसे। देखिए पहले तीन रस्सियों के ऊपर से लिया, नेक्स्ट तीन के नीचे से लिया और आगे पकड़ लिया इस तरह से। यहां तक समझ गए होंगे। ये होने के बाद फिर से उसी तरफ की दूसरी रस्सी मतलब नीली रस्सी पकड़नी है। पहले हमने ऊपर से लिया, अब इस रस्सी को क्या करना है, पीछे से, और उसके बाद की तीन रस्सियां, ये तीन रस्सियां इनके नीचे से लेना है, ऊपर निकालना है। और उसके बाद कितनी रस्सियां बची, दो ही बची, इनके ऊपर पकड़ना है। मतलब पहले वाले में तीन के ऊपर से, तीन के नीचे से, और दूसरी बार में तीन के नीचे से और दो के ऊपर से, राइट। और इस तरह से उसको सेट करते हुए पकड़ लेना है। ठीक है दोस्तों, ये हो गया बाएं तरफ का। अब दाहिने तरफ आ जाइए। ठीक है, दाहिने तरफ की रस्सी पकड़ी। अब यहाँ उल्टा है, जैसे हमने सफ़ेद को ऊपर से लिया था और बाद में तीन के नीचे से लिया था। दाहिने तरफ क्या करना है, सबसे बाहर की रस्सी को पहले तीन के नीचे से लेना है और बाद के तीन के ऊपर से लेना है। देखिए समझेगा? इस तीन के नीचे से लिया, इन तीनों के ऊपर से लिया और कंटिन्यू। देखिए यहाँ इस तरह से कलर कॉम्बिनेशन को गड़बड़ नहीं होने देना है, उल्टी रस्सी को नहीं पकड़ना है, इस तरह से पकड़ लिया। अब नेक्स्ट इसको पहले हमने नीचे से लिया था इस तरफ से, अब इस तरफ क्या करना है, तीन के ऊपर से लेना है इस तरह से, और बाकी बची कितनी, ये दो, इन दो के नीचे से लेना है और सामने पकड़ लेना है ऐसे, और हल्का हल्का ऊपर टाइट करते चलिए। ठीक है दोस्तों, ये हो गया। दोबारा अब आते हैं बाएं तरफ। अब कहाँ होगा, बाएं तरफ पहले तीन के ऊपर से, देखिए तीन पकड़ ली, ये तीन इसके ऊपर से और नेक्स्ट तीन के नीचे से। बड़े ही प्यार से, बड़े आराम से आपको समझाने की कोशिश कर रहा हूँ दोस्तों, बहुत मेहनत लगती है, बस ध्यान से देखिए, वीडियो को स्किप ना करें। और ये वीडियो पसंद आता है तो लाइक शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, क्योंकि बहुत मेहनत लगती है। ये हो गया दोस्तों। उसके बाद अब आते हैं इसके ऊपर, नीली सफ़ेद के ऊपर से, अब नीले को नीचे के तीन के नीचे से और दो के ये ऊपर से, इस टाइप से। ठीक है, बाएं का काम खत्म। अब आते हैं फिर से दाहिने से, सबसे बाहर की रस्सी तीन के नीचे से और इन तीनों के ऊपर से। देखिए इन तीनों के नीचे से आई ये रस्सी, इन तीनों के ऊपर से, और फिर इस तरफ पकड़ लिया। अब नेक्स्ट फिर सफ़ेद को तीन के ऊपर से और बची हुई दो रस्सियों के नीचे से और इस तरह से पकड़ लेना है। यहाँ देख सकते हैं कितना बढ़िया से इसके जो आकृति है बनते हुए जा रही है। इसी तरह से और एक बार देख लीजिए। अब बाएं तरफ रस्सी पकड़ी, नेक्स्ट तीन के कहाँ से होगा, राइट ऊपर से और नेक्स्ट तीन के नीचे से, इस तरह से। फिर नीले रस्सी को नेक्स्ट तीन के नीचे से और बची हुई दो के ऊपर से, ये। ठीक है दोस्तों, इसको बीच बीच में हल्का हल्का टाइट भी करना है, आपको लगे ढीले रस्सी है तो टाइट भी कर सकते हो। ये हो गया, इस तरह से पकड़ लेना है। अब आते हैं दाहिने तरफ, नीले रस्सी को तीन के नीचे से और बाकी तीन के ऊपर से, इस टाइप से। देखिए तीन के नीचे, तीन के ऊपर और बाएं तरफ पकड़ लिया। फिर व्हाइट कलर रस्सी को तीन के ऊपर से और बचे हुए दो के नीचे से और बाएं तरफ पकड़ लिया। बहुत ही सुंदर तरीके की डिजाइन बनते हुए जा रही है ये। तो इसी तरह से आपको कंटिन्यू करना है। तो देख सकते हैं दोस्तों, फाइनली अपने बेल्ट की बुनाई पूरी हो चुकी है। हमने लगभग डेढ़ फीट लंबाई का बेल्ट यहाँ बुन लिया है और बुनाई आगे खुले ना, इसलिए इसी में से एक रस्सी से नॉर्मल तरीके से बांधकर रख दिया। एक बार चारों तरफ से दिखाना चाहूँगा, देखिए ऊपर तरफ से बाहर से नीली बॉर्डर, बीच में व्हाइट की डिज़ाइन। अगर इसको हम पलटी करते हैं, क्योंकि ये belt two in one usable है, आप उसको किसी भी तरफ से यूज़ कर सकते हो, तो इसको पलटी करके देख लेते हैं। देखिए पहले बाहर से नीली थी, अब बाहर से व्हाइट की बॉर्डर और बीच में नीले कलर की डिज़ाइन। साइड से अगर देखा जाए तो देखिए ब्लू और व्हाइट मतलब नीले और सफ़ेद का जो कलर कॉम्बिनेशन है बहुत ही गजब का है। इसी तरह दूसरे तरफ भी वही कॉम्बिनेशन दोस्तों। तो बहुत ही सुंदर और Designer Belt आप घर में भी बना सकते हो। तो चलिए वीडियो में आगे बढ़ते हैं और देखते हैं स्टेप नंबर थ्री। दोस्तों अब सीखेंगे इस टाइप की सुंदर और डिजाइनर गठान कैसे लगानी। तो लेते हैं बेल्ट। बेल्ट लेने के बाद आप देख सकते हैं कलर कॉम्बिनेशन को कुछ इस तरह से अलग कर देना है। देखिए दो सफ़ेद दो नीले, दो सफ़ेद दो नीले, इसी तरह से मिक्स कलर कॉम्बिनेशन करना है। शुरुआत आप अपने तरफ जो रस्सी उससे कर सकते हो, किसी भी रस्सी से कर सकते हो, पर आसान पड़ता है जो अपने तरफ रस्सी उसी से करो। करना क्या है, सिंपल सी थ्योरी है। यहाँ से शुरू की, इसके सामने जो रस्सी ये वाली इसके ऊपर डाल देना है ऐसे, फिर इसको लिया उसके सामने वाले के ऊपर डाल दिया, दोबारा ऐसे। तो इसी सीक्वेंस के साथ जो उनके सामने रस्सियाँ हैं उनके ऊपर डालते चलना है, रस्सियों को मिक्स नहीं होने देना है। इसको लिया इसके सामने और सबसे आखिरी में बची ये ब्लू कलर की, इसको कहाँ लगाएंगे, सबसे शुरुआती जो रस्सी थी व्हाइट कलर की, इसको थोड़ा पीछे खींच दिया और इसके ऊपर से डालना है और नीचे तरफ निकाल देना है ऐसे। देखिए हल्का हल्का टाइट करके दिखाता, देखिए तो ये फूल जैसा बन जाएगा। अब इसी फूल को धीरे धीरे यहाँ हाथों पर खींच देते और धीरे धीरे ऐसे खींच कर टाइट कर देते हैं। तो देख सकते हैं दोस्तों सभी रस्सियों को बढ़िया से टाइट करने के बाद गठान कुछ इस तरह से दिखाई देती है। अब बढ़ते हैं आगे। पहले हमने क्या किया, पीछे वाली रस्सी को उसके आगे वाली रस्सी के ऊपर से डाला था। अब ऐसे नहीं करना है, पीछे वाली रस्सी को उसके आगे वाली रस्सी के नीचे तरफ से डालना है। तो कैसे पकड़ने का तरीका ये होगा, दोनों उंगलियों से नीचे पकड़ना है, दो उंगलियां ऊपर रखनी है। पीछे वाली रस्सी अगली रस्सी के नीचे से लेनी है और दो उंगलियों में पकड़ लेनी है ऐसे। फिर हल्का घुमाया, उसके बाद सफ़ेद को अगले नीले के नीचे से और उंगलियों के साथ पकड़ना है। इसी तरह से बाकी रस्सियों को भी पकड़ते चलना है ऐसे, इसके नीचे से और आगे पकड़ लिया, ये आगे। अब सबसे आखिरी में बची है सफ़ेद कलर की और शुरुआत में की थी हमने नीले कलर की, इसको थोड़ा फैलाया, सफ़ेद रस्सी को इसके नीचे से लगाना है ऐसे और ऊपर तरफ निकाल देना है। तो सभी रस्सियाँ ऊपर निकल गई। देखिए ये वाली गठन बन गई, बहुत ही सुंदर इस टाइप से बन गई। अब इसको करेंगे टाइट, जैसे हमने पहले गठान को टाइट किया था उसी तरह से इसको भी टाइट कर लेते हैं एक बार। तो देखिए दोस्तों सभी रस्सियों को बढ़िया से टाइट करने के बाद गठान कुछ इस तरह से दिखाई देती है। अब बढ़ते आगे और देखते हैं सबसे आखिरी वाली गठान, क्योंकि ये लगने के बाद अपनी स्टॉपर नोट या डिजाइनर गठान बनकर तैयार हो जाएगी। करना क्या है, जैसे हमने बीच वाली गठान लगाई थी या फिर सबसे पहले वाली गठान लगाई थी, सेम वही गठान यह लगानी। तो मैं उसको फटाफट लगा लेता हूँ क्योंकि आपको ये समझ में आ ही गया होगा, और नहीं भी आता है तो कोई बात नहीं, रिवर्स करके एक बार देख लीजिए, आपको समझ में आ जाएगा। तो चलिए इसको फटाफट बना लेता हूँ। तो देख सकते हैं गठान को बढ़िया से सेट कर दिया है। अब एक आखिरी काम बचा हुआ है, जो हिस्से नीचे बचे हुए इनको कहीं लॉक करना है। लॉक कैसे करना है ध्यान देकर देखिए। यहाँ से शुरू करते हैं। ये व्हाइट कलर की रस्सी है, इसके नीचे देखिए ये दो व्हाइट कलर की रस्सियाँ है, इसको तो इनके बीच में गैप बनाना है, ऐसे गैप बनाना है और इन दोनों रस्सियों को ऊपर से डालना है और नीचे तरफ निकाल देना है। एक को डाल दिया, फिर दूसरी के लिए और गैप बनाते हैं इस टाइप से और दूसरी को डालते हैं और नीचे तरफ निकाल लेना है। देखिए नीचे निकालने के बाद हल्का टाइट कर देना है यहाँ से, तो ये रस्सी इसके नीचे से छुप गई। देखिए बाद में इसको काट कर अलग कर देंगे। अब नेक्स्ट ये नीली रस्सी है, नीली के पीछे देखिए ये वाली नीली रस्सी, यहाँ दो रस्सी, इसकी यहाँ जगह बनाई। जगह बनने के बाद इन दोनों को यहाँ से डाल देना है और नीचे तरफ निकाल लेना है। ये डाल दी, फिर दूसरी डालते हुए नीचे निकाल देना है ऐसे। देखिए ये नीचे निकाल दी। ठीक है दोस्तों, तो इसी तरह से बाकी बचे हुए हिस्सों को भी नीचे निकाल लेना है। तो देख सकते हैं दोस्तों फाइनली डिजाइनर गठान भी बन चुके हैं। चारों तरफ से देख लीजिए, बुनाई का तरीका और कलर कॉम्बिनेशन बड़ा ही गजब का है। अब इसको लगाना कैसे, उससे पहले इसके अंदर एक छोटी सी रिंग जो हमने पहले बात की थी इसको डालना है। ये रिंग डाल दी, लूप लिया, लूप हमने जानबूझकर छोटा ही बनाया हुआ है। अगर लूप बड़ा बनता है तो ये गठान इसमें से निकलकर बेल्ट खुलने की चांसेस रहेंगे, और अगर लूप बड़ा बन भी जाता है तो कोई बात नहीं। इस टाइप से इस रस्सी का एक टुकड़ा यहाँ नॉर्मल तरीके से बांध देना है, जिससे लूप छोटा हो जाएगा। लगाने का तरीका बहुत आसान है, इसके अंदर सीधा सिंपल इस तरीके से लगा देना है। देखिए ये लॉक हो गया। ये जो रिंग है इसके साथ आप जो भी रस्सी बांधोगे खूंटे में बांधने के लिए या फिर उसको घुमाने के लिए, तो यहाँ बांध के उसको इस्तेमाल में ले सकते हैं। तो बहुत ही सुंदर डिजाइनर इस टाइप का बेल्ट बन चुका है। आपने जो कमेंट्स की थी कि सुंदर और डिजाइनर बेल्ट कैसे बनाना है, यहाँ पूरा हो जाता है। दोस्तों बेल्ट बनाने में आपको कुछ समस्या है, इसकी बुनाई में कुछ समस्या है, तो आप मुझे कमेंट्स में जरूर लिखिए। बेल्ट कैसे लेगा, बुनाई का तरीका कैसे लेगा, वो भी कमेंट्स में जरूर लिखिए। वीडियो पसंद आता है, बेल्ट पसंद आता है तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल पर पहली बार आए हो तो इस तरह के और भी नए नए रोप टेक्निक, नए नए आभूषण या फिर जो भी डिजाइनर चीज़ें सीखने के लिए और देखने के लिए चैनल को Subscribe कीजिए और साइड में जो बेल आइकन है उसको दबाकर ऑल पे क्लिक कीजिए, जिससे क्या होगा, जैसे मैं नेक्स्ट एपिसोड अपलोड करूं सबसे पहले नोटिफिकेशन आपको मिले। मैं आपको जल्दी मिलूंगा नेक्स्ट एपिसोड में किसी नए और एक इंटरेस्टिंग रोप टेक्निक के साथ। तब तक के लिए मेरे साथ बोले जय जवान जय किसान।